अब थोड़ा इसकी राजनीथी पर भी चर्चा करेंगे रविंदर आप ही बताएए हर्याना के चुनाव के बीच अर्विंद केजरिवाल बाहर आ रहे हैं क्या चुनाव पर कुछ असर डाल सकते हैं अर्विंद केजरिवाल क्योंकि कॉंग्रेस देखिए बचने की कोशिश कर रही है इस डिबेट में कॉंग्रेस नहीं है आपको क्या लगता है जी नमस्कार बिलकुल देखिए इसका असर तो हरियाना की राजनीत पर थोड़ा बहुत पड़ेगा क्यूंकि एक जो मोमेंटम है एक टेंपो जो कारेकरताओं का आमाधिन पर्टी की है उनका टेंपो त भाचनाओं के बाद से जील में है तो उस समय का सदूपयोग वो नहीं कर पाए हरियाना के होने के बावजुद सबसे बड़े नहेता हरियाना के रहने वाले हैं इसलिए वही हैं और वो समय का अगर सद्यूपियों कर पाते उनकी गैर हाजरी में उनकी पत्नी को यहां पर कई सारी रैलियां करनी पड़ी लेकिन उनका जो असर होता वो उतना असर आमाधी पार्टी का नहीं हुआ तो आमाधी पार्टी का कोई बहुत बड़ा ब प्वेशे ये जरूर बनेगा कि आज उनको जमानत मिल गई और ED और CBI का तो बहुत नजदी की याराना हरियाना की सरकार से भी है और हरियाना की स्क्रीन पर वीडियो दिखाई ये जरा वो जो मनी से सो दिया और आतिशी वाले विजूल्स हैं वो चलाते रही है वीडियो दि लेता हैं उनके उपर ED के चार पांच केस चल रहे हैं अब कुछ दिन पहले एक प्रॉपर्टी भी अटैच की गई थी मानक भाई तब ये जिक्र हुआ था कि शायद इस मामले के बाद अब कुछ भूपेंदर हुड़ा पर भी ED जो है वो सक्त कारवाई कर सकती है तो फिलह पर भाई बहुत शहरी इलाकों में वो डेमेज कर सकते हैं लेकिन बहुत ज्यादा अंतर पड़ेगा यह इस बात की संभावना फिलहाल हर्याना में तो नहीं दिख रही हैं लेकिन कौंग्रेस पार्टी जो है उसको थोड़ा सा डेमेज कर सकती है आमादी पार्टी क्योंक अगर केजरिवाल जाते हैं तो उनको नुकसान हो सकता है और इसलिए आम आदिपार्टी कॉंग्रेस को उन इलाकों में डेमेज करेगी और शहरी इलाकों में क्योंकि आमादिपार्टी के पास बड़े कैंडिडेट नहीं है बड़े चेहरे नहीं है तो उस शहरों में उनका बड़ा नुकसान नहीं होगा क्यूंकि उनका केंडिडेटर केंडिडेटर जो है वो कमजोर है नवके सीटों पर जरूर चुनाव लड़ रहे हैं लेकिन केवल पांचे सीटें ऐसी हैं जहां पर प्रभावी उमिद्वार उतार पाए हैं और अधिकतर सीटें अब भी ऐसी हैं जहां पर आम आदें पार्टी जमानत बचाने का संगर्श कर रही है अब शीतल जी इंडिया गठबंदन में कोई नहीं जान आएगी क्या अर्विन केजरिवाल की आज बाहर आने से थोड़ी दिर में वो विज्वल अभी हमको मिलने शुरू हो जाएंगे तेहार जेल स लेकिन चुकि बिकरिंग बहुत है अब हरियाना में अलाइंस नहीं हुआ दिली में अलाइंस बनेंगे भी दिली भी तो दो तीन में पच चुना हो रहे तो यह सब चीज़े होंगी एक चीज में विर्द्धी हो जाएगी एक जो न्यूज स्पेस है हमारा नेशनल केजरिवाल भी चुकि महारत ही हैं और उन्हें आता है कि कैसे न्यूज में बने रहा जाए तो उसके एक बड़े हिस्से में आप केजरिवाल को देखना शुरू करेंगे और यह चीज कहीं कहीं तो बीजेपी को फायदा करेंगी हाल फिलहाल के चुनाओं में ओके मतला आपको लगता है एरविंग केजरिवाल दोनों को डामेज करेंगे हर्याणा में जरूर वो ठीक है रहे हैं कुछ सेंटर्स में वो बीजेपी के मद्दाता को प्रवाइद करते हैं और कुछ जगहों पर उनके होने से कॉंग्रेस को रुक्सान जैसे अगर उनकी एक्टिविटी बढ़ती है तो निश्यत तोर पर उससे कांग्रेस के जीतने के चांसे में कुछ कमी हो सकती है लेकिन मुझे फिर शक है हर्याना में पिछले चुनाओं में भी करीब 40 सीटों पर आम आदमी पार्टी थी और केज़िवाल की कोई प्रतिस्ठा उ एक फीसद भी नहीं था तो बहुत वोट रोट तो नहीं है जैसा तथेगर चीज़े हैं लेकिन पीछ हो सकता है चुकि लोग सभा में एक सीट पे अलाइंस हुआ उस सीट पर काफी अच्छी लड़ाई हुई लेकिन वो नहीं जी पाए लेकिन काफी अच्छा मत मिला चु हो सकता है कुछ सीटों पर उसका असर हो रवींदर वहां रेगुलर है और रवींदर को जादा पता है तो इसलिए मैं उनकी बात की तश्दीक करना चाहूँ अब जरा शाजिया को और संजीव जा को स्क्रीन पर लाईए वर्सिस लगाईए